सुस्वागतम, स्वागत है आप सबका वन MUFC पर। रात के दो ढाई बज रहे हैं, हाँ ढाई बज रहे हैं, और यहाँ मैं खुशी मना रहा हूँ जबकि मेरी टीम हार चुकी है, Carabao Cup से बाहर हो चुकी है। तुम तुम कहोगे यार कैसा फैन है, मैं जो इसकी टीम बाहर हो गई ये सेलिब्रेट कर रहा है। बट वीडियो शुरू करने से पहले एक नारा लगाना चाहूंगा कि नीम का पत्ता कड़वा है, जोनाथन मॉस भड़वा है। वो पेनल्टी थी, क्लियर कट पेनल्टी थी जब मार्क नोबल ने Jesse Lingard को फाउल किया था इनसाइड 18 यार्ड। भाई कोई और टीम होती, कोई और दिन होता, वो 110% पेनल्टी देता। और कोई और टीम छोड़ दो यार, अगर वो फाउल हमारे किसी प्लेयर ने किया होता ना तो वो पेनल्टी दी जाती। बट वही कहते हैं ना कि जब किस्मत है गांडू तो क्या करेगा पांडू। बट चलो कोई नहीं, बाहर तो हो ही गए हैं Carabao Cup से। लेकिन यार क्या हम वाकई में खराब खेले? मैं सही बता रहा हूं, मैंने इस सीजन की अगर कोई परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा एंजॉय की है ना तो वो आज की परफॉर्मेंस है। मुझे मुझे इंटेंट दिखा, मुझे पेस दिखा, मुझे डायरेक्टनेस दिखी, मुझे हंगर दिखा। बट वही था कि वो जो शॉट्स थे, नंबर ऑफ शॉट्स, वो कन्वर्ट नहीं हुए, बस एक गोल नहीं आया। बाकी पूरी टीम परफॉर्मेंस, हम जैसे ही वन नील डाउन हुए उसके बाद की जो परफॉर्मेंस है, आज अगर कोई फैन ये कहता है ना कि हमने ट्राई नहीं किया, हमने पुश नहीं किया, Solskjaer ने अटैकिंग सब्स्टिट्यूशंस नहीं किए, इंटेंट नहीं दिखाया, भाई सब किया। कभी कभी क्या होता है ना कि किस्मत में अच्छा खेलकर भी जीतना नहीं होता और खराब खेलकर भी जीतना हो जाता है। और खराब खेलकर जीतना हमने ऑलरेडी देख लिया है कि हमने हासिल की है दो विक्ट्रीज। लेकिन आज की जो डिफीट है उससे मैं बिल्कुल भी दुखी नहीं हूं, क्योंकि भाई मेरी टीम ने सब कुछ दे दिया फील्ड पे। हर एक प्लेयर से मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ ना कुछ गलतियां ज़रूर होंगी। एलेक्स टेलेस ने शुरू में गलती की जिससे हमने कंसीड किया, बट उसके बाद हम एज अ यूनिट खेले हैं और हमने चांसेस क्रिएट किए हैं। That pass from Donny van de Beek to Mason Greenwood, भाई साहब मक्खन मक्खन पास। और उसके अलावा माटा का वो पास Jadon Sancho को, थोड़ा सा अगर पहले मतलब पहुंच जाता ना सैंचो, तो that would have been a goal, a brilliant goal. और यार Donny Van de Beek, भाई मैं कब से चिल्ला चिल्ला के गला फाड़ फाड़ के कह रहा था कि मैटिच के अलॉन्ग साइड खिलाओ डॉनी को and you will see how good he is. तुम उसको मत खिलाओ फ्रेड के अलॉन्ग साइड, तुम उसका असली जो गेम प्ले है वो नहीं देखोगे। He was giving everything on field tonight. मतलब अगर आप कह रहे हो कि टैकल्स, भाई वो बंदा टैकल्स कर रहा था। अब आप कह रहे हो कि बॉल कैरी करना, वो बंदा बॉल कैरी कर रहा था, वो वन टू खेल रहा था और he was picking up those spaces. उसने कितने बार रन निकाले।
भाई यही तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं हमारी टीम से कि इंटेंट दिखाओ, वो प्रेशर क्रिएट करो सामने वाली टीम को। Westham 60 मिनट प्रॉपर पीछे बैठे हैं। अगर मैं 80 मिनट से 90 मिनट का गेम हटा दूं ना तो बाकी का गेम हमने पूरा डोमिनेट किया है, क्योंकि आखिरी के 10 मिनट में हमने, हम ऑल आउट you know चले गए कि भाई गोल करो या कंसीड भी करो तो कोई दिक्कत नहीं है। और वो इंटेंट मुझे समझ में आया, वो, वो सिचुएशन ऐसी थी। और Carabao Cup यार कम ऑन, अगर कोई ये कहेगा ना कि ओले विनिंग मेंटेलिटी वाला मैनेजर नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, एक और कप बॉटल कर दिया, भाड़ में जाओ भाई। ये एक लाइबिलिटी टूर्नामेंट है, आपके प्लेयर्स एक्स्ट्रा खेलते हैं, मतलब जहां आपके प्लेयर्स को प्रॉपर रेस्ट मिलना चाहिए वहां आपके प्लेयर्स Carabao Cup में बेमतलब का अपना एफर्ट डाल रहे हैं। देखो इस ट्रॉफी से कॉन्फिडेंस बूस्ट होता नहीं होता, जो भी होता आपको गई तेल लेने, बट क्या मैं अपने प्लेयर्स को इस बेमतलब के कंपटीशन में रिस्क करना चाहूंगा? एब्सोल्युटली not. अगर मैं मैनेजर हूं, दो मैं मैनेजर हूं नहीं, बट अगर मैं मैनेजर होता तो क्या मैं यार ये इस, इस, इस टूर्नामेंट को बेमतलब में अपने लिए मुसीबत बना लेता कि भाई इस कंपटीशन को जीतने के लिए मैं जी जान लगा दूं, भले ही मेरी Premier league में लंका लग जाए, भले ही मेरी यूसीएल में लौड़े लग जाए। नहीं भाई, अपने को फोकस करना पड़ेगा एक टूर्नामेंट में, और वो टूर्नामेंट होना चाहिए, वो लीग होनी चाहिए हमारे लिए, एज सिंपल एज that. वो Premier league होनी चाहिए और कोई कंपटीशन। देखो सब ये कह रहे हैं कि we are very, you know, we have a very good squad and we can win the UCL. I don't give a fuck about UCL, I don't give a fuck about FA Cup. आपको लिवरपूल जैसा अप्रोच रखना पड़ेगा। जब क्लॉप के अंडर लिवरपूल ने Premier league जीता, उन्होंने भाई किसी एक कंपटीशन में ध्यान नहीं दिया। दो, उन्होंने you know UCL में बहुत एफर्ट डाला और वो चाहते थे कि वो यूसीएल और Premier league दोनों जीते। हम भी ये कर सकते हैं कि हमारे पास प्रॉपर स्क्वाड है, बट क्या मैं यार अपनी टीम को बेमतलब में पुश करूंगा लिमिट तक कि भाई मुझे Carabao Cup जीतना है? बिल्कुल भी नहीं, कोई सेंस नहीं बनता इस बात का। जो लोग आज की डिफीट पे रोना मचा रहे हैं ना भाई, तुम थोड़ा लॉन्गर रन में देखो कि हमें कितना फायदा मिलेगा, क्योंकि अब हमें मिड वीक खेलना नहीं पड़ेगा। मैं तो बहुत खुश हूं भाई, क्योंकि मैं ढाई बजे रात के जो फुटबॉल एक्सपेक्ट करता हूं एक टीम से जिसके लिए मैं जाग रहा हूं, वो मैंने देखी। Irrespective of the result I am very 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 happy. तो मुझे झांट फर्क नहीं पड़ता कि पंडित्स क्या रंडी रोना मचाएंगे अभी, कल न्यूज़पेपर में क्या छपेगा। माँ चुदाए न्यूज़, माँ चुदाए पंडित्स के व्यूज, माँ चुदाए गोल्ड ब्रिज, माँ चुदाए दूसरे जो फैन चैनल्स हैं जो एजेंडा रन करते रहते हैं Solskjaer के अगेंस्ट या टीम के अगेंस्ट। भाई मुझे जैसी परफॉर्मेंस चाहिए थी as a fan, as a football fan, वो मुझे देखने को मिली। मैं बहुत खुश हूँ। मुझे जैसा गेम चाहिए था एंड टू एंड मुझे वो देखने को मिला। तो मुझे झांट फर्क नहीं पड़ता लोग क्या बोलते हैं, लोगों ने क्या अब कहना है पोस्ट मैच के बाद जब Solskjaer कुछ अपना स्टेटमेंट देगा, क्योंकि उसके बाद भी लोगों के स्टेटमेंट्स आएंगे ट्विटर पे। मतलब ट्विटर पे इतने चूते चूते लौंडे हैं। मैं तो फोटो सर्च कर, कर रहा था बीच गेम में कि इन गेम की फोटोज मिल जाएं, उसमें लौंडे क्या ही बकचोदी पेल रहे हैं ट्विटर पे। सोशल मीडिया को इतना मतलब क्या कहूँ, रंडी खाना बना के रख दिया बहन चौदों ने। कुछ भी पोस्ट करते हैं, नॉन सेंसिकल चीजें उठा के जैसे तैसे कहीं भी जोड़ जाड़ के रख दो। और क्योंकि भाई बेट्स तो फेमस हो ही जाती हैं, और अब आपका कंटेंट कब बिकता है? जब आप या तो नेगेटिव पोस्ट करोगे या अल्ट्रा पॉजिटिव पोस्ट करोगे, क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट जो होते हैं उन्हीं की चीजें भाई आगे तक चलती हैं। हम जैसे बीच वालों को कोई ध्यान नहीं देता, इसीलिए मेरे चैनल पे इतने व्यूज भी नहीं आते। बट कोई नहीं, मैं व्यूज के लिए कर भी नहीं रहा, मुझे मजा आता है यूनाइटेड के बारे में बात करने में, इसीलिए मैं कर रहा हूँ रात के ढाई बजे यहाँ बैठ के। तो वीडियो यहाँ यहीं खत्म करूंगा, क्योंकि और इससे ज़्यादा और कुछ है नहीं बात करने को। मैंने पूरा एंजॉय किया है आज का गेम और मैं बहुत खुश हूँ भाई अपनी टीम के एफर्ट से, अपनी टीम की परफॉर्मेंस से। तो अगर कोई मुझसे आके कल ये कहे कि भाई यार you are out of the Carabao Cup, क्या तुम्हें ट्रस्ट है ओले पे? भाई मुझे हंड्रेड एंड टेन परसेंट ट्रस्ट है ओले पे। मुझे इस कंपटीशन से शुरू से मैं कह रहा था, आज मैंने लाइव सेशन पे भी यही बोला था कि मुझे फर्क नहीं पड़ता कि हम आज हारेंगे या जीतेंगे, मैं मैच देखूंगा एंजॉय करने के लिए, और वो मैंने पूरी तरीके से किया है। तो जो लोग इस वीडियो को एंड तक देखने वाले हैं, अगर आपको चैनल का कंटेंट अच्छा लगता है तो kindly subscribe to one MUFC। इससे ज़्यादा मैं कुछ कहूँगा नहीं, क्योंकि कंटेंट तो मैं पोस्ट करता ही रहूँगा रेगुलर बेसिस पे। And till then take care, बस ध्यान रखो। और, और भैया ओले इन हो या ओले आउट, लेकिन सोशल मीडिया पे गंदगी मत फैलाओ। That's it.